नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नम्रता शर्मा। बात करने जा रही हैं hardik patel की। उनसे जुड़ी हुई बड़ी खबर सामने आई है। दरअसल उन्होंने कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया है और इस बात की जानकारी उन्होंने खुद ट्विटर पर एक ट्वीट साझा करके दी है। hardik patel Twitter पर लिखते हैं, आज मैं हिम्मत करके कांग्रेस पार्टी के पद और पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा देता हूं। मुझे विश्वास है कि मेरे इस निर्णय का स्वागत मेरा हर साथी और गुजरात की जनता करेगी। मैं मानता हूं कि मेरे इस कदम के बाद मैं भविष्य में गुजरात के लिए सच में सकारात्मक रूप से कार्य कर पाऊंगा। आपको बताते चले, गुजरात कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष थे hardik patel. काफी वक्त से वो नाराज चल रहे थे और पिछले काफी दिनों से ये खबरें आ रही हैं कि hardik patel चाहते थे कि पाटीदार नेता naresh patel को कांग्रेस अपने खेमे में ले ले। हालांकि naresh patel ने जो शर्त कांग्रेस के सामने रखी थी उसको लेकर पार्टी असमंजस में थी। लिहाजा पिछले काफी वक्त से यह भी खबरें आ रही थी कि पार्टी खुद hardik patel को बाहर का रास्ता दिखा सकती है। इससे पहले कांग्रेस ये कदम उठाती, hardik patel ने खुद पार्टी से इस्तीफा देने का फैसला कर लिया और इसका औपचारिक ऐलान भी उन्होंने कर दिया है। अब सवाल ये उठता है कि hardik patel ने कांग्रेस तो छोड़ दी, अब वो कौन सी पार्टी का दामन थामेंगे या फिर पाटीदार नेताओं को साथ में लेकर किसी नए संगठन को खड़ा करेंगे, ये देखना दिलचस्प होगा। वैसे अब सवाल ये भी उठने लगे हैं कि क्या hardik patel bjp ज्वाइन करने जा रहे हैं या फिर वो आम आदमी पार्टी का दामन थाम लेंगे। सवाल कई हैं, जवाब अभी तक किसी का नहीं मिला है। देखना होगा hardik patel का अगला कदम क्या होगा। आप इस पूरी खबर पर क्या राय रखते हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।